हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो आप सभी के घरों में भी होली की तैयारी तो चली रही होगी और होली पे जब malpua नहीं बनता तो होली कुछ अधूरी सी लगती है। तो आज मैं जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है मालपुए की। आज मैं बनाने जा रही हूँ rabri malpua. तो सबसे पहले बनाएंगे rabri. तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक लीटर full cream milk और इसे एक कढ़ाई में डाल के हम सबसे पहले बॉयल होने के लिए रख देंगे। तो जैसे ही दूध में बॉयल आ जाएगा वैसे ही हम इससे बनाएंगे rabri. तो बस यहाँ पे दूध में बॉयल आ चुका है और इससे चलिए बना लेते हैं rabri. तो बस यहाँ पे दूध को गाढ़ा करते हुए हमें rabri बना लेनी है। बीच-बीच में इसे चलाते रहें और जब ये इतना थिक हो जाए तब इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो नीचे से ये जलने लगेगा। और rabri बनाने के लिए दूध को कितना रिड्यूस करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे दूध की जो मेन क्वांटिटी ली है उससे एक तिहाई ये कम हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए rabri हमारी अच्छी गाढ़ी तैयार हो चुकी है। बस इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना इसे, तो गैस को ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पे rabri बनके बिल्कुल तैयार है। अब मालपुए के लिए बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ पे एक पैन में मैं डाल दूंगी करीब आधा कप जितनी चीनी और आधा कप जितना ही पानी। तो जितनी चीनी आपको लेनी है बस उतना ही पानी लेना है इस चाशनी को बनाने के लिए। इसमें ऐड कर रही हूँ मैं थोड़े से kesar ताकि एक बढ़िया सा कलर इसमें आए, और साथ ही साथ एक चौथाई टीस्पून इलायची का पाउडर। अब इसमें बॉयल आने देंगे और यहाँ पे हमें एक या दो तार की चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है, चिपचिपी चाशनी तैयार करनी है। तो जैसे ही बॉयल आए सिर्फ दो मिनट इसे और पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो यहाँ पे हमें चिपचिपी चाशनी तैयार करनी है, कोई एक या दो तार वाली चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। फिंगर्स के बीच में मैं इसे इस तरह से टच कर रही हूँ तो ये चिपचिपी सी लग रही है। तो बस गैस को ऑफ कर देंगे, चाशनी रेडी है। अब जो rabri बना के हमने रखी थी उसमें से आधी rabri मैं अलग निकाल लूँगी और बाकी की rabri पुए बनाने में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधी rabri अलग निकाल ली है और बाकी की rabri को यहाँ पे पुए बनाने में मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो इसे भी एक बोल में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। और यहाँ पे मैं बनाऊंगी गेहूं के आटे का malpua. तो मैंने आधा कप गेहूं के आटे को मिक्सर जार में ऐड कर दिया है। साथ ही साथ ऐड कर दिए एक टेबलस्पून suji और तीन से चार इलायची। इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे ताकि suji भी अगर मोटी है तो वो भी आसानी से पिस जाएगी। तो सभी चीज़ों को ग्राइंड कर लेना है। आप चाहें तो इस तरह से साबुत इलायची की जगह इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसे ग्राइंड करने के बाद इसे ऐड करेंगे rabri में। थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक साथ ऐड करेंगे तो लम्स आ सकते हैं, इसलिए मैंने आटे को थोड़ा-थोड़ा सा करके ऐड किया है। तो यहाँ पे ये काफ़ी थिक लग रहा है, तो मैंने लिया है आधा कप दूध और थोड़ा-थोड़ा सा करके मैं इसमें ऐड करती जाऊँगी। जैसी ज़रूरत होगी बस उसी के अकॉर्डिंग ऐड करूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सा करके दूध मैं इसमें ऐड करती जा रही हूँ।
और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएँगे ताकि इसमें लम्ब्स ना आए। तो यहाँ पे टोटल आधा कप दूध मैंने अभी ऐड कर दिया है और अब जैसी आगे ज़रूरत होगी उसके अकॉर्डिंग मैं दूध ऐड करूँगी। यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी हमें पोरिंग वाली चाहिए। तो यहाँ पे ये काफ़ी थिक लग रहा है। मैं इसमें दो टेबलस्पून दूध और ऐड कर रही हूँ। तो याद रखिएगा, एक साथ दूध नहीं ऐड कीजिएगा, जैसी ज़रूरत हो उसी हिसाब से दूध ऐड करिएगा। अभी भी यहाँ पे मुझे ये गाढ़ा लग रहा है तो मैं दो टेबलस्पून दूध और ऐड कर रही हूँ। तो टोटल आधा कप और चार टेबलस्पून दूध मैंने ऐड किया है। तो यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी हमें पोरिंग वाली चाहिए और अब बिल्कुल परफेक्ट बैटर ये बना है। चलिए इसे बना लेते हैं मालपुए। तो यहाँ पे घी मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है और एक छोटी करछी भर के बैटर को मैं घी में इस तरह से बीच में छोड़ती जाऊँगी और ये अपने आप ही शेप ले लेगा। तो मतलब आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको इस तरह से एक करछी बैटर को छोड़ते जाना है और ये अपने शेप को ले लेगा। आपको जितने बड़े छोटे साइज़ का इसे बनाना है आप बना सकते हैं और फ्लेम को लो पे रखना है ताकि ये अंदर से कच्चा ना रह जाए। और जैसे ये एक साइड यानी नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए वैसे ही इन्हें फ्लिप कर लेंगे और दूसरे साइड से भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि आप इसे देसी घी में फ्राई करें, आप इसे ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोनों साइड से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे निकाल लेंगे एक स्ट्रेनर के ऊपर। तो सारे पुओं को मैंने स्ट्रेनर के ऊपर निकाल के इस तरह से प्रेस कर दिया है ताकि एक्स्ट्रा घी जो है वो निकल जाए। और अब इसे ऐड कर देंगे चाशनी में। तो यहाँ पे स्पून के हेल्प से चाशनी को थोड़ा थोड़ा सा पुए के ऊपर डाल दें ताकि पुए अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लें। और अब दूसरे शिफ्ट के पुए भी हम इसी तरह से बना लेंगे। बस छोटी करछी लेके आपको बैटर को बीच में एक जगह छोड़ते जाना है और ये अपना शेप ले लेगा। बस इस चीज़ का ध्यान रखें कि बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए। एकदम बढ़िया पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर आपको बनाना है। तो यहाँ पे करीब चार से पाँच मिनट पुओं को मैंने चाशनी में डिप करके इसे निकाल लिया है। और जो दूसरे शिफ्ट का पुआ मैंने फ्राई होने के लिए डाला था वो भी अब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो उसे भी सेम तरीके से निकाल के चाशनी में हमें ऐड कर देना है। तो बस इसी तरीके से सारे पुए हमें तैयार कर लेने हैं। तो बस सेम तरीके से दूसरे शिफ्ट के पुए को भी हमें पाँच मिनट चाशनी में डिप करके रखना है और इस तरह से स्पून से थोड़ी थोड़ी सी चाशनी इसके ऊपर डाल देनी है। तो सारे पुए बन के तैयार हैं। आप इसे बिना मावा और बिना Rabri के भी बना सकते हैं।
अगर आप ऑरेंज जूस malpua की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल Shweta's Zayka पे विजिट करें। तो यहाँ पे Holi special malpua बनके तैयार है। इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे और ऊपर से लगा देंगे rabri. इस rabri से इस मालपुए में टेस्ट तो आता ही है, साथ ही साथ ये देखने में भी बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो यहाँ पे rabri लगाने के बाद ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ और साथ ही साथ लगा दूंगी थोड़े से ड्राई रोज़ पेटल्स। तो आप भी इस होली इस मालपुए की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.